क्या ऑपरेशन के बाद योग करना चाहिए, कपालभाति आदि करना चाहिए? ये भी एक बहुत कॉमन सा सवाल है सब लोगों का। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि यदि आपने कोई सर्जरी करवाई है तो सर्जरी के बाद योग में बहुत सारी ध्यान रखने की बातें ये हैं कि ना तो कोई आसन करना होता है, ना ही कोई उछल कूद की कोई चीज़ करनी होती है। अगर करना भी हो तो योग के अभ्यासों में अनुलोम विलोम कर सकते हैं, भस्त्रिका कर सकते हैं धीमे धीमे गति से, तेज नहीं, या हल्के फुल्के सूक्ष्म व्यायाम हाथों के पैरों के कर सकते हैं बैठ करके कुर्सी पर। और कपालभाति प्राणायाम अगर आपने बटन होल सर्जरी भी कराई है पेट की खास, तो चार महीने तक तो नहीं करना होता। हाँ, अगर कोई बड़ी सर्जरी हुई है आपके पेट की या कहीं भी आसपास के रीजन की, तो कई बार पथरी का ऑपरेशन कराते हैं लोग, पित्ते की पथरी, पित्ताशय की पथरी का, या कई बार हार्ट की कोई सर्जरी होती है, तो लगभग लगभग मिनिमम छः महीने तक हम कपालभाति बिल्कुल नहीं कर सकते, अग्निसार बाह्य नहीं कर सकते, और पीछे जाने वाले, आगे झुकने वाले कोई अभ्यास नहीं कर सकते। हाँ, इतना जरूर है बैठ के हल्की हल्की सांसें ले सकते हैं। अनुलोम विलोम प्राणायाम तो ऑपरेशन के पंद्रह दिन बाद ही शुरू कर सकते हैं, और फिर धीरे धीरे सूक्ष्म व्यायाम, हाथों को पैरों को चलाने वाले इस तरह के व्यायाम। और हार्ट की सर्जरी जिनकी हुई होती है, बाईपास आदि, जिसमें टांगों से भी नसें ले लेते हैं, तो उसमें टांगों को भी छः महीने तक बहुत जोरदार कोई एक्सरसाइज नहीं करनी होती। हाँ, हल्की फुल्की डॉक्टर्स फिजियोथेरेपिस्ट के पास भेज करके थोड़े समय के बाद रिकमेंड करते हैं, उसके आधार पे कुछ किया जा सकता है, या फिर हल्का फुल्का सूक्ष्म व्यायाम, पैरों को चला लिया, उंगलियां चला ली, इस तरह के व्यायाम हो सकते हैं। अनुलोम विलोम ऑपरेशन के चाहे आप दस दिन बाद, पंद्रह दिन बाद घर बैठे शुरू कर सकते हैं। कपालभाति का छः महीने का परहेज होता है।